हे गाइस, आज ना मैं फिर आपके साथ क्विक एंड इजी रेसिपी लेके आई हूँ जो बनाना बेहद ही आसान है और एक कप आटे से आप इतनी मज़ेदार रेसिपी बना लेंगे ना कि ब्रेकफास्ट का ये झंझट बिल्कुल ख़त्म हो जाने वाला है कि आज हम क्या बनाएं। तो guys, welcome back to my channel Our Foody Mom, मैं आपकी Host एंड Dost Neetika Singh. तो चलिए बिना देर के बनाना शुरू करते हैं इस मज़ेदार रेसिपी को। Let's start. लेकिन इससे पहले अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। सबसे पहले एक मिक्सिंग बॉल ले लें, उसमें एक कप के करीब आटा ले लें। आज हम जो नाश्ता बनाने वाले हैं ना, आटे से बनाने वाले, काफ़ी हेल्दी नाश्ता है, आप मेरी गारंटी आप रोज़ बनाएंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर आधा कप यहाँ पर मैंने चावल का आटा लिया है। चावल का आटा ना हो तो कोई मतलब घबराने की बात नहीं है, आप उसमें क्या करना कि चावल को मिक्सर में पीस लेना। और इसके बाद उतना ही एक कप के करीब मैंने पानी डाला है। फिर मतलब इसका जो घोल है काफ़ी गाढ़ा लग रहा है, फिर एक कप के करीब और डाला है, यानी दो कप के करीब मैं जितन जिस जिस कप से मैंने आटा लिया है ना कटोरी से, उसी कटोरी से मैंने दो कप कटोरी के करीब मैंने यहाँ पर पानी डाल दिया है। बस इस तरह से इसका जो कंसिस्टेंसी है इतना ध्यान रखना है, इस तरह से होना चाहिए, रनिंग कंसिस्टेंसी नहीं होना चाहिए। और इस तरह से मैं दिखा रही हूँ आपको, इस तरह से होना चाहिए। इस तरह से लाइन बनाओ तो उसको बंद नहीं होना चाहिए, ये हमारा कंसिस्टेंसी होना चाहिए। ये मैंने पत्ता गोभी लिया है, ये मैंने लगभग एक कप के करीब पत्ता गोभी लिया है जिसको मैंने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। इसमें सब्ज़ी आप अपने मनपसंद कोई भी डाल सकते हैं, जो आपको पसंद है ना आप वो सब्ज़ी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद मैंने यहाँ एक आलू लिया है जिसको मैंने कद्दूकस करके अच्छे से वॉश कर लिया है। एक प्याज लिया है मीडियम साइज़ का, उसको कट कर लिया है। और एक यहाँ गाजर लिया है, इसको भी काफ़ी पतले आकार में कट कर लिया है। और इसके बाद हम इन सबको डाल देंगे और हम इसमें बिल्कुल हल्के फुल्के मसाले डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। ये हल्के फुल्के मसाले में ही काफ़ी टेस्टी बनता है। तो इसमें मैंने यहाँ सबसे पहले मैं यहाँ पे चिली फ्लेक्स एक चम्मच के करीब डालूँ, क्योंकि ये बच्चों के लिए मैं बना रही हूँ, इसलिए मैंने चिली फ्लेक्स का यूज़ किया है। आप चाहे तो हरी मिर्च का यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद स्वाद अनुसार नमक डाल दें, थोड़ा सा कलर के लिए हल्दी डाल दें। और उसके बाद यहाँ पर एक चम्मच के करीब साबुत जीरा डाल दें। और उसके बाद एक आधा चम्मच के करीब यहाँ पर सोडा डाल दें, बेकिंग सोडा, या आप इनो का भी यूज़ कर सकते हैं। इन सबको अच्छे से मिला लेना है, काफ़ी अच्छे से मिला ले। ये बिना मसाले के ही, ये जो हमारा रेसिपी है ना, बिना मसाले के ही बहुत ही टेस्टी बनता है। ये रिमझिम मौसम है ना, जो अभी एकदम बारिश का मौसम है, इसमें तो बिल्कुल परफेक्ट ये नाश्ता बन के रेडी हो जाता है। इसके लिए एक पैन ले लें, पैन में थोड़ा सा तेल डालें, ज़्यादा नहीं डालें। यहाँ मैं डीप फ्राई नहीं कर रही हूँ, यहाँ मैं सेलो फ्राई करूँगी इस नाश्ते को। और आप चाहे तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। इस तरह से आप चमचे की सहायता से जितना आपके पैन में या कढ़ाई में आए आप उतना डाल दें। तो इस तरह से मैंने डाल दिया है और अलट पलट करके मीडियम टू हाई फ्लेम में हमें इसे अच्छे से कुक करना है। तो इस तरह से हमारा बेहतरीन नाश्ता बन के रेडी हो जाता है। आटे से बना, गेहूं के आटे से बना नाश्ता इतना टेस्टी बनेगा ना, आपको खुद यकीन नहीं होगा कि गेहूं के आटे से इतना टेस्टी नाश्ता भी बन सकता है। तो इसी तरह से हम अपना दूसरा बैच भी निकाल लेंगे।
अलट पलट करके अच्छे से फ्राई करें। ये हमारा गेहूं के आटे का बेहतरीन नाश्ता बनके रेडी है। बहुत ही हेल्दी है, बहुत ही साथ में बहुत ही टेस्टी है। बच्चे हो बड़े हो सबको बहुत ही पसंद आने वाला है। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी तो लाइक करने से और शेयर करने से बिल्कुल मत <laughs> डरिएगा गाइस। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा और इसी तरह से मज़ेदार रेसिपी देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक राधे राधे।